Hello everyone, welcome to Vats Education. हमने Chapter 6 स्टार्ट किया था electromagnetic induction. हमने अपने लास्ट वाले लेक्चर में मैग्नेटिक फ्लक्स के बारे में अंडरस्टैंड किया था। आज हम लॉज ऑफ electromagnetic induction के बारे में डिस्कस करेंगे। देखो, हम पहले अंडरस्टैंड कर लेते हैं electromagnetic induction क्या होता है। जैसे नाम से ही पता चल रहा है, electromagnetic induction means electricity induce हो रही है with the help of Magnetism. देखो किस तरह से आप ये वाली फिगर पहले आप देखो, मान लो आपके पास कोई कॉयल है, यहाँ पे, यहाँ पे आपने गैल्वेनोमीटर अटैच कर दिया हुआ है ताकि हमें पता चले कि इस कॉयल से करंट पास कर रहा है कि नहीं कर रहा है, करंट फ्लो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अब अगर हम इस कॉयल के पास एक मैग्नेट को लेके आते हैं तो मैग्नेट में क्या है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होंगी, नॉर्थ से लेके साउथ की तरफ इस तरह से जा रही हैं आउटसाइड, है ना, और यहाँ से नॉर्थ से ऐसे निकलती हुई मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। जैसे ही हम इस कॉइल के पास एक मैग्नेट को लेके आएँगे तो क्या होगा, इस कॉइल के साथ क्या अटैच्ड हो जाएँगी, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। ठीक है, तो electromagnetic induction क्या है कि जैसे ही इस कॉइल के साथ मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो लिंक कर रहा है, उसकी वैल्यू अगर चेंज होती है, मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू चेंज हो रही है, तो उस कॉइल में क्या इंड्यूस हो जाएगी, ईएमएफ इंड्यूस्ड हो जाएगी। देखो, जब ये कॉइल यहाँ पर थी, पहले ये मैग्नेट यहाँ नहीं था, तो यहाँ कोई मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नहीं थी। जैसे हम इस मैग्नेट को लेके आए, यहाँ पे इस कॉइल से क्या पास करने लग गई, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस यहाँ से पास कर रही है, मींस मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू इंक्रीज हो रही है इस कॉइल में। उस वजह से क्या होगा, इस कॉइल में ईएमएफ इंड्यूस्ड हो जाएगी, और ईएमएफ अगर इंड्यूस्ड होगी तो क्या हो जाएगा, करंट भी इंड्यूस हो जाएगा। पर जो सर्किट है वो क्या होना चाहिए, क्लोज होना चाहिए, तभी करंट इंड्यूस होगा। क्लियर है? ये है electromagnetic induction, means with the help of Magnetism हमने क्या प्रोड्यूस कर दी, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर ली। ठीक है, पर देखो एक और बात है, इसमें मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू जो है वो चेंज होती रहनी चाहिए। मींस पहले यहाँ पे कोई मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नहीं थी, जैसे आप मैग्नेट को लेके आए मैग्नेटिक फील्ड लाइंस यहाँ से पास करने लगी, इट मींस मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू क्या होगी, चेंज, जीरो से उसकी वैल्यू कुछ ना कुछ इंक्रीज हुई, तो मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू क्या हो रही है, चेंज हो रही है। चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स बहुत जरूरी है। अगर change in magnetic flux link हो रहा है किसी कॉइल के साथ तो क्या होगा, उस कॉइल में ईएमएफ इंड्यूस्ड हो जाएगी, और अगर ईएमएफ इंड्यूस्ड हो जाएगी तो क्या इंड्यूस हो जाएगा, करंट इंड्यूस हो जाएगा। इस तरह से हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हैं with the help of Magnetism. इसे हम कहते हैं electromagnetic induction. The phenomena of production of induced EMF and hence induced current due to a change of magnetic flux linked with a closed circuit is called electromagnetic induction. अब आई थिंक आपको क्लियर हो गया electromagnetic induction क्या होता है।
अब देखो Faraday's laws of electromagnetic induction two laws हैं। उससे पहले फैराडेज की कुछ एक्सपेरिमेंट हैं, हम पहले उनको डिस्कस कर लेते हैं। देखो faradays experiment, जो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट है उसमें उन्होंने क्या किया, हमने एक कॉइल ले ली उन्होंने, ठीक है, और उसके साथ क्या कर दिया, गैल्वेनोमीटर अटैच कर दिया ताकि हमें पता लग सके कि इसमें से करंट फ्लो कर रहा है या नहीं कर रहा है कॉइल से। फिर हम यहाँ के लेके आ गए, एक मैग्नेट को लेके आ गए। देखो जैसे ही मैग्नेट को इस कॉइल के नजदीक लेके आएँगे तो जो मैग्नेट है उसमें तो क्या होंगी, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होंगी, नॉर्थ से लेके साउथ पोल की तरफ जा रही हुई, नॉर्थ से बाहर निकलती हुई, ठीक है। पहले तो यहाँ पे जब मैग्नेट नहीं था तो कोई मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नहीं थी। जैसे हम मैग्नेट को इसके नियर लेके आए तो क्या हो गया, इस कॉइल में से भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पास करने लगी, मीन्स मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू क्या होगी, चेंज हो गई। पहले था ही नहीं, और जैसे आप मैग्नेट को यहाँ लेके आ गए तो मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू क्या हो रही है, चेंज हो रही है इस कॉइल के साथ। और हमने क्या कहा, जैसे ही मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू चेंज होती है तो क्या हो जाता है, कॉइल में ईएमएफ इंड्यूस्ड हो जाती है और उसकी वजह से क्या हो जाता है, करंट इंड्यूस्ड हो जाता है। तो जैसे ही वो मैग्नेट को इसके पास लेके आए कॉइल के, तो जो गैल्वेनोमीटर है उसमें डिफ्लेक्शन शो की उसने, मीन्स वहाँ से क्या फ्लो कर रहा है, करंट फ्लो कर रहा है। क्लियर है? ओके, ये वाला एक्सपेरिमेंट उन्होंने फर्स्ट किया। फिर उन्होंने क्या किया, देखो अगर ये वाला जो मैग्नेट है इसको उन्होंने क्या किया, अब दूर ले गए, उससे कॉइल से दूर ले गए, away from the coil move किया, तो फिर क्या हो गया, देखो जब इसको मूव किया तो दोबारा से गैल्वेनोमीटर में क्या हो गई, डिफ्लेक्शन हो गई। गैल्वेनोमीटर ने उसमें डिफ्लेक्शन शो करी अपोजिट डायरेक्शन में, इट मीन्स दोबारा उसमें से करंट फ्लो करने लगा। जैसे ही उस मैग्नेट को हमने उस कॉइल से अवे मूव किया, ठीक है, तो इस तरह से हमने देखा कि जैसे ही मैग्नेट को हम अगर नजदीक लेके आ रहे हैं उस कॉइल के, तब भी उसमें करंट, अ, प्रोड्यूस हो रहा है, ईएमएफ इंड्यूस्ड हो रही है, और जैसे ही हम उस मैग्नेट को दूर ले जा रहे हैं कॉइल से, तब भी उसमें क्या हो रहा है, करंट प्रोड्यूस हो रहा है। क्लियर है आपको ये दोनों थिंग्स? अब देखो अगर हम इस मैग्नेट को एक जगह स्टिल कर दें, मूव ना करें, तो उन्होंने इस चीज को जज किया कि अगर हम इस मैग्नेट को मूव नहीं कर रहे हैं तो ईएमएफ इंड्यूस्ड होना बंद हो जाती है। अगर ईएमएफ इंड्यूस्ड नहीं हो रही है तो करंट भी इंड्यूस्ड नहीं होगा। इट मींस ईएमएफ कब इंड्यूस्ड होगी, जब मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू जो है उस कॉइल के साथ जो लिंक कर रहा है मैग्नेटिक फ्लक्स, उसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए, चेंज होनी चाहिए, तभी ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा। ये बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? देखो इंड्यूस्ड ईएमएफ इंड्यूस्ड होगी कॉइल में अगर मैग्नेटिक फ्लक्स जो उसके साथ लिंक कर रहा है उसकी वैल्यू क्या हो रही है, चेंज हो रही है। अगर, अगर उस कॉइल को आप नजदीक लेके आ रहे हो तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ज्यादा होंगी, ठीक है, तो क्या हो गया, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है, तो करंट इसमें से इंड्यूस होएगा इसमें, ठीक है। अब अगर आप इसको यहाँ पर ही ऐसे प्लेस कर दो, स्टिल रखो इसको, तो क्या होगा, कुछ टाइम के बाद इसमें से करंट फ्लो करना बंद कर देगा, गैल्वेनोमीटर कोई डिफ्लेक्शन शो नहीं करेगा, इट मीन्स कोई करंट फ्लो नहीं कर रहा है इसमें से, ठीक है। फिर अगर आप इसको दोबारा से मूव करोगे, इसको यहाँ से दूर लेके जाओगे अवे, तो दोबारा से गैल्वेनोमीटर क्या शो करेगा, डिफ्लेक्शन शो करेगा, मीन्स इसमें ईएमएफ इंड्यूस्ड हो गई और करंट भी इंड्यूस्ड हो गया। Means there should be relative motion between coil and magnet. Magnet और कॉइल के बीच में रिलेटिव मोशन होना चाहिए। रिलेटिव मोशन होगा तभी मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू जो है, जो कॉइल के साथ लिंक्ड है, उसकी वैल्यू क्या होगी, चेंज होगी, और तभी ईएमएफ इंड्यूस्ड होगी और तभी करंट इंड्यूस्ड होगा। क्लियर हो गया आपको ये, ठीक है। अब देखो अगर हमने इसको मूव नहीं किया तो क्या हो रहा है, कोई उनके बीच में रिलेटिव मोशन नहीं है, दोनों के बीच में मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू चेंज ही नहीं हो रही है, जितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्रॉस कर रही हैं वही कर रही हैं, चेंज नहीं हो रही है वो, तो ईएमएफ इंड्यूस्ड नहीं होगा। क्लियर है? ओके, अब देखो मान लो आप मैग्नेट को मूव नहीं कर रहे हो, मैग्नेट को आपने स्टिल रखा है एक जगह पे, अब आप कॉइल को मूव कर रहे हो, कॉइल को नजदीक लेके जा रहे हो मैग्नेट के और कॉइल को दूर लेके जा रहे हो मैग्नेट के, क्या तो उसमें मैग्नेटिक, तो क्या उसमें ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा? हाँ तब भी होगा, है ना। क्यों? क्योंकि जो कॉइल के साथ है, हमें तो क्या चाहिए, जो कॉइल के साथ जो मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक हो रहा है उसकी वैल्यू चेंज होनी चाहिए, और वो तो चेंज हो रही है। देखो जब ये दूर होगा कॉइल तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी हैं, कम है। जैसे आप नजदीक लेके आओगे तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ज्यादा हो जाएँगी, जैसे आप कॉइल को मैग्नेट के नजदीक ले जाओगे तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की वैल्यू चेंज हो रही है, मींस मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू चेंज हो रही है। और अगर मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू चेंज हो रही है इट मीन्स ईएमएफ क्या होगा, उस पर इंड्यूस्ड होगा और करंट भी इंड्यूस्ड होगा। क्लियर हो गया ये? ओके, अब देखो इसी को यहाँ पे हमने राइट डाउन किया हुआ है। मैं फटाफट से यहाँ पे एक बार ये आ, बता देती हूँ क्या क्या हमने राइट डाउन किया है ताकि आप नोट्स बना सकें। देखो, when a bar magnet is placed near a coil, a number of field lines pass through it. जैसे हम इसको यहाँ पे प्लेस करेंगे कॉइल के साथ, ठीक है, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पास करनी स्टार्ट करेंगे कॉइल में। As the magnet is moved closer to the coil, जैसे हम क्लोज लेके जाएँगे, the magnetic flux linked with the coil increases, magnetic flux की वैल्यू भी इंक्रीज होगी। An induced EMF and hence an induced current is set up in the coil. तो गैल्वेनोमीटर यहाँ पे डिफ्लेक्शन देगा, इट मींस वहाँ पे क्या हो गया है, करंट जो है इंड्यूस्ड हो गया है कॉइल में।
अब सेकंड वाला case, as the magnet is moved away from the coil, अगर हम मैग्नेट को कॉइल से अवे लेके जा रहे हैं, the magnetic flux linked with the coil decreases, an induced EMF and hence an induced current is set up in the coil. दोबारा से क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी जब आप उसको दूर लेके जाओगे, उसकी वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स की चेंज चेंज होगा और ईएमएफ इंड्यूस्ड हो जाएगी और करंट भी इंड्यूस्ड हो जाएगा। क्लियर हो गया? ओके, अब देखो नेक्स्ट है, as soon as the relative motion between the magnet and the coil cease, अगर रिलेटिव मोशन मैग्नेट और कॉइल के बीच में स्टॉप हो जाएगा, the magnetic flux linked with the coil stop changing, जो मैग्नेटिक फ्लक्स है वो भी क्या हो जाएगा, चेंज होना बंद हो जाएगा। So the induced current through the coil become zero. तो क्या हो जाएगा, कभी शॉर्ट क्वेश्चन में भी, अ, क्वेश्चन आ सकता है इस तरह से। अगर रिलेटिव मोशन बंद हो जाएगा किस किस के बीच में, कॉइल और मैग्नेट के बीच में, तो क्या हो जाएगा, उसमें से जो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा था वो भी क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा और उसकी वजह से करंट इंड्यूस्ड होना भी क्या हो जाएगा, उसमें बंद हो जाएगा। तो ये फर्स्ट एक्सपेरिमेंट था। देखो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट पे हमने क्या कहा कि अगर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है, किसी कॉइल के साथ जो लिंक हो रहा है मैग्नेटिक फ्लक्स वो चेंज हो रही है उसकी वैल्यू, तो उस कॉइल में क्या इंड्यूस हो जाता है, ईएमएफ इंड्यूस्ड हो जाती है और करंट इंड्यूस्ड हो जाता है। पर एक और बात है, ये कब तक रहेगा, ये ईएमएफ कब तक इंड्यूस्ड रहेगी, जब तक मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू क्या हो रही है, चेंज हो रही है। अगर मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू चेंज नहीं हो रही तो ईएमएफ भी इंड्यूस्ड होना बंद हो जाएगी। क्लियर? अब देखो ये सेकंड एक्सपेरिमेंट में उन्होंने देखो शो, अ, जो आप, अ, किया उसमें क्या था, अगर रिलेटिव मोशन मैग्नेट और कॉइल के बीच में जितना ज्यादा होगा उतना ही मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू भी चेंज होगी। आप नजदीक लेके आ रहे हो और दूर लेके जा रहे हो, मतलब मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू भी क्या हो रही है, जल्दी जल्दी चेंज हो रही है, तो उतनी ही ज्यादा ईएमएफ क्या होगी उसमें इंड्यूस्ड होगी। मतलब अगर आप जो रिलेटिव मोशन है इन दोनों के बीच में, मैग्नेट और कॉइल के बीच में, अगर वो बहुत ज्यादा होगा, मीन्स अगर आप एकदम से उसको नजदीक लेके आ रहे हो और एकदम से दूर लेके जा रहे हो मैग्नेट को कॉइल से, तो मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू ज्यादा चेंज होगी, चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होगा, ज्यादा होगा। अगर ऐसा हुआ तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, उतनी ही ज्यादा इसमें ईएमएफ इंड्यूस्ड होगी, उसकी वैल्यू उतनी ज्यादा होगी। जितना मैग्नेटिक फ्लक्स ज्यादा, अ, चेंज ज्यादा होगा उतनी ईएमएफ की वैल्यू भी क्या होगी, ज्यादा ईएमएफ उसमें इंड्यूस्ड होगी। ये आपका सेकंड एक्सपेरिमेंट था। अब देखो हम आते हैं Faraday's laws of electromagnetic induction में। जो फर्स्ट वाला लॉ है उसकी स्टेटमेंट क्या है, देखो, whenever the magnetic flux linked with a close circuit changes, कोई आपके पास क्लोज सर्किट है, उसके साथ जो भी मैग्नेटिक फ्लक्स जो लिंक कर रहा है वो चेंज हो रहा है, and EMF and hence a current is induced in it. उसमें ईएमएफ इंड्यूस्ड हो जाती है सर्किट में और करंट इंड्यूस्ड हो जाता है। ये नेक्स्ट वाली लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इन इट विच लास्ट, वो कब तक रहेगा, पर ईएमएफ कब तक रहेगी, which last only so long as the change in change in magnetic flux take place. जब तक जो फ्लक्स है वो क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। ये है फर्स्ट लॉ। देखो हमने पहले एक्सप्लेन कर लिया आपको, अब ये फर्स्ट लॉ अंडरस्टैंड करना ज्यादा इजी हो गया। क्लियर है? एग्जाम में आएगा तो आप इस तरह से राइट डाउन कर सकते हो। सेकंड लॉ क्या है देखो आप, the magnitude of the induced EMF is equal to the rate of change of magnetic flux linked with the close circuit. कि देखो जो भी आपके पास ईएमएफ इंड्यूस्ड हो रही है कॉइल में, सर्किट में, वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, rate of change of magnetic flux. जो भी आपके पास ईएमएफ इंड्यूस्ड हो रही है, आप उसको ई से हमने डिनोट कर दिया, E is equal to rate of change of magnetic flux d phi divided by D T के बराबर। जितना ये मैग्नेटिक फ्लक्स की value rate of change of magnetic flux होगा, उतना ही ज्यादा क्या होगा उसमें ईएमएफ होगा। ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। क्लियर है? देखो वैसे इससे भी पता चल रहा है, देखो ये वाले फॉर्मूले से ही, अगर देखो टाइम की वैल्यू कम होगी, टाइम की वैल्यू कम होगी मतलब आप जल्दी जल्दी से फ्लक्स की वैल्यू चेंज कर रहे हो, बहुत कम टाइम लगा रहे हो, आप एकदम से उसको मैग्नेट को लेके आ रहे हो कॉइल से और एकदम से उसको दूर कर रहे हो। जो मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू है वो क्या हो रही है, टाइम की वैल्यू बहुत कम है, फास्ट चेंज कर रहे हो आप मैग्नेटिक फ्लक्स को, तो ईएमएफ की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा। ठीक है, तो E is equal to d phi divided by D T, ये सेकंड लॉ है। अब देखो आपने यहाँ पे मैग्नीट्यूड लिखा तो आप ऐसे राइट डाउन कर सकते हो, पर वैसे इसको इस तरह से राइट डाउन करते हैं, E equal to minus d phi divided by D T. हम आगे ही अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। ये ड्यू टू लेंज लॉ होता है। देखो इसमें क्या होता है कि according to this Lenz law the direction of induced current, जो भी डायरेक्शन होती है इंड्यूस्ड करंट की, जो भी आपके सर्किट में इंड्यूस्ड करंट है वो किस तरह से होती है, is such that it oppose the cause, cause produce it. मतलब वो क्या करता है, जिसकी वजह से वो करंट प्रोड्यूस हुआ है उस सर्किट में, उसको अपोज करता है। वो करंट की डायरेक्शन जो भी आपके पास सर्किट में है वो किस तरह से होती है, नेगेटिव साइन ये शो करता है कि वो जो करंट की डायरेक्शन है वो क्या करती है, अपोज करती है, जिसकी वजह से जो है वो प्रोड्यूस हुआ है। करंट किसकी वजह से प्रोड्यूस हो रहा है, change in magnetic field, magnetic flux की वजह से। इसलिए ई की वैल्यू क्या होती है, minus d phi divided by D T. देखो the negative sign indicates that the direction of induced EMF is such that it opposes the change in magnetic flux.
क्लियर हो गया, इसलिए हम नेगेटिव साइन यूज करते हैं। अब मान लो अगर उस कॉइल में देखो, जैसे जो भी आप, अ, यूज कर रहे हो, जैसे मान लो तो अगर ये, ये वाली जो भी आपके पास है, ये इसमें नंबर ऑफ कॉइल्स की, अ, टर्न्स कितनी है, N, number of turns N है अगर किसी सर्किट में, तो हम क्या कर देंगे, डायरेक्टली क्या हो जाएगा वो किसके बराबर, E is equal to minus N multiply by d phi divided by d T. अगर एन क्या है, नंबर ऑफ टर्न्स है, तो सिंपली उसके साथ मल्टीप्लाई कर लेंगे हम। इस तरह से हम राइट डाउन कर सकते हैं। देखो आज हमने Faraday's laws of electromagnetic induction के बारे में अंडरस्टैंड किया। दोनों लॉज बहुत इंपॉर्टेंट है, हमने एक्सपेरिमेंट भी अच्छे से, अ, अंडरस्टैंड किए। आई थिंक आपको क्लियर हो गया। Okay, thank you.